आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है रोग से क्या तात्पर्य है? आपने कितने प्रकार के रोगों का अध्ययन किया है? उनके उदाहरण दीजिए। तो सबसे पहले तो जानते हैं कि रोग क्या होता है, ठीक है। जब शरीर या शरीर के किसी भी तंत्र में, जैसे पाचन तंत्र, तंत्रिका तंत्र और उसकी जो दैनिक क्रिया होती है, उसमें कोई भी बुरा परिवर्तन जब देखने को मिले, बुरा यानी कि पहले जो हो सामान्य परिवर्तन है वो नहीं, उसके अलावा कोई बुरा परिवर्तन जब देखने को मिलता है तो वो परिवर्तन ये दर्शाता है कि शरीर में कोई रोग हुआ है, ठीक है। उस परिवर्तन की जो अवस्था होती है उस अवस्था को क्या बोला जाता है? उस अवस्था को रोग कहा जाता है, ठीक है। अब ये हुआ रोग। अब हमने कितने प्रकार के रोगों का अध्ययन किया हुआ है? तो रोग जो है दोस्तों कितने प्रकार के हो सकते हैं? तीव्र रोग, तीव्र गति से फैलने वाले रोग, ठीक है, दीर्घकालिक यानी लंबे समय तक रहने वाले रोग शरीर में, इसके अलावा संक्रामक यानी किसी संक्रमणकारी की वजह से होने वाले रोग, और असंक्रामक यानी कि बिना किसी संक्रमण की वजह से होने वाले, हमारे शरीर में ही किसी कमी या किसी की अधिकता की वजह से होने वाले रोग। तो तीव्र रोग जो होते हैं, ठीक है, उसमें उदाहरण ले सकते हैं जो वायरस के कारण जो रोग होते हैं, ठीक है, वो संक्रमणकारी भी, संक्रमण रोग, संक्रामक रोग के अंतर्गत भी आते हैं, लेकिन ये तीव्र रोग की श्रेणी में भी हम इनको रख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये तेज गति से फैलते हैं, जैसे कि इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा रोग। उसके बाद देखिए दीर्घकालिक, दीर्घकालिक वो होते हैं जो लंबे समय तक हमारे शरीर में बने रहते हैं, जैसे कि कैंसर। उसके बाद संक्रामक रोग जैसे कि टाइफॉइड, जो कि साल्मोनेला टाइफी की वजह से होता है। उसके बाद असंक्रामक, जिसमें हम उदाहरण ले सकते हैं डायबिटीज का, जो कि शरीर में इंसुलिन की कमी से होता है। तो ये हुए रोग और उनके उदाहरण। आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।